हाई फ्रेंड्स वेलकम बैक टू मैं चैनल तो फ्रेंड्स आज की जो वीडियो है इस वीडियो में हम बात करेंगे पैन कार्ड के बारे में जी हाँ दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप आधार कार्ड को पैन कार्ड से कैसे लिंक कर सकते हैं क्या प्रोसेस होता है लिंक करने का तो पूरी फुल डिटेल इस वीडियो में आपको मिलेगे तो फ्रेंड इस वीडियो को मिस मत करिएगा बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है तो फ्रेंड चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं उससे पाले फ्रेंड अगर आप लोग हम कि आप आधार card को pen card से कैसे निंग करेंगे तो liberals simple साफ को काम करना है आपको अपने mobile में कोई भी एक browser open कर लेना है तो जैसा कि आप स्क्रेन पर देख रहे हैं हमने जो है कि Chrome browser को open侈 किया है तो यहां से आपको क्या करना है कि Google में आना है और Google में आने के बाद आपको search करना है income tax जब friends आप Google में income tax search करेंगे तो कुछ इस तरह से option open होगा और यहां से नीचे देखेंगे तो यहां पर सबसे ऊपर ही income tax की जो website official वह सो हो रही है तो इसी पर आपको click कर देना है जब friends आप इस पर click करेंगे तो कुछ इस तरह से website open हो जाएगी और यहां पर सबसे पहले इसको हम cut कर लेते हैं उसके बाद friends आप यहां पर देखेंगे तो यहां किनारे साइड में आपको बहुत सारा options हो रहा है तो यहां से जो है कि बहुत कुछ कर सकते हैं pen card से related तो यहां पर आप देखेंगे तो एक options हो रहा है link आधार तो आपको इसी पर click कर देना है जब friends आप link आधार पर click करेंगे तो कुछ इस तरह से open हो जाएगा और यहां पर देखें यहां पर आपको 4-5 options हो रहे हैं तो जिसमें कि सबसे उपर आप से दे रहा है कि pen तो यहां पर आपको pen number submit करना है उसके बाद जो है कि उसके नीचे आप देखेंगे तो यहां पर द नीचे देखेंगे friends तो लिखा गया है कि name age पर आधार तो यहां पर जो भी आधार काड में आपका नाम है उसको भरना है और उसकी नीचे दिखेंगे तो लिखा गया है कि I have only year of birth in आधार काड तो इस पर अगर आप click कर देंगे तो जो भी date of birth है आपकी आधार काड में वह ले ली जाएगी और उसके नीचे देखेंगे तो लिखा गया है कि I agree to validate my आधार details with UDI तो इस पे अगर आप क्लिक कर देते हैं तो जो भी आपकी आधार की details है वो आपकी UDI से ले लिया जाएगा और उसके नीचे देखेंगे तो दिया गया है catcha code तो यहां से जो आपको catcha code भरने का option दिखरा है इसमें जो है कyle catcha code भर देना है अगर आपको catcha code नहीं भरना है तो यहां से आप नीचे देखेंगे तो यहां से आप request OTP पर क्लिक कर सकते हैं जब आप request OTP पर click करेंगे तो यहां से आप से mobile number पुछा जाएगा जो भी mobile number आप भरेंगे आपके उस mobile number पर एक OTP send की जाएगे और उस OTP को आपको यहां पर enter करना होगा जब आप link आधार पर click कर देंगे तो जो भी आपने आधार कार्ड का number इंटर किया था वह आधार कार्ड आपके pen card से link हो जाएगा तो इसी तरह से जो है कि हम आधार कार्ड को pen card से link करते हैं अगर आपको friends check करना हो कि आपका आधार card जो है वह pen card से link है कि नहीं है तो उसके लिए आपको क्या करना होगा कि इसी website पे आजाना होगा और इस website पे आने के बाद इसी option में आना होगा और यह सब details आप जब enter करतेंगे उसके बाद link आधार पर click करेंगे तो आपका लिखा आजाएगा कि योर आधार card इ अल्रेडी एक जिस्ट मलब आल्रेडी जो है link हो गया है तो यहां से आपको so हो जाएगा और अगर link नहीं हुआ राएगा तो आपका link हो जाएगा तो friends इसी तरह से आप check कर सकते हैं कि आपका आधार card link है कि नहीं और अगर link नहीं है तो आप इसी तरह से अपना आधार card link कर सकते हैं तो friends चली इस वीडियो को stop करते हैं यहोग कि यह वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर यह वीडियो आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को like कर दिजे ज्यादा से ज्यादा से एर कर दिजिए और फ्रेंट्स अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिजिए और साथ ही में बेल आइकल भी प्रेस कर दिजिए जिससे कि मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूँ तो आप तक उसकी नोटिफिकेश सबसे पहले पहुत जाये तो फ्रेंट्स चलिये मिलते हैं अगले एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ सब्सक्राइब कर दिए